ये वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कल के दिन bank nifty और nifty में किस तरीके का मोमेंटम हो सकता है और उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है, और कुछ मैं आपको price action के सीक्रेट बताऊंगा जिससे आप एक हाई प्रोबेबिलिटी वाले ट्रेड को भी इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं nifty का, bank nifty का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने bank nifty का स्पॉट का डेली का चार्ट लगाया हुआ है। अगर आप देखोगे तो पिछले कुछ दिनों से मार्केट ने एक जो रेंज बाउंड मोमेंटम बनाया हुआ है, उसी रेंज बाउंड मोमेंटम में मार्केट ट्रेड कर रहा है। अगर हम लोगों को एक बड़ा मोमेंटम चाहिए तो इस range bound moment range bound zone के बियॉन्ड मार्केट को जाना पड़ेगा, तभी जाके एक बड़ा 500 से 600 पॉइंट का मोमेंटम आसानी से हो सकता है। तो इसके लिए हमें कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे और किस तरीके से ट्रेड करना पड़ेगा। कल के दिन मैंने आपको बोला हुआ था कि इस रेंज के अंदर जब तक मार्केट रहेगा हम लोगों को बड़ा मोमेंटम देखने को नहीं मिलेगा। वैसे ही उसी तरीके से अगर आप देखोगे तो 15 मिनट चार्ट के ऊपर आपको एग्जैक्टली उसी तरीके का सिनेरियो दिखाई दिया था। मार्केट जो था वो मार्केट कल के दिन रेंज बाउंड था और रेंज बाउंड के बाद आप लोगों को आज एक मार्केट गैप अप के साथ ओपन होते हुए दिखाई दिया। फिर उसके बाद मार्केट ने यहाँ पे कंसोलिडेट करके एक प्रॉफिट बुकिंग दिखाया और बाद में भी एक कंसोलिडेशन के जोन में जाके ब्रेक बंद हुआ है। अभी कल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल कौन से रहेंगे, तो नीचे की साइड में ये जो लेवल यहाँ पर बन चुका है ये मार्केट में एज ए सपोर्ट की तरह काम करेगा। अगर आप देखोगे तो मल्टीपल बार इस लेवल को मार्केट ने रिस्पेक्ट किया हुआ है और आज के दिन यहाँ पर जो गैप अप के साथ ओपन हुआ है, ये गैप अप के साथ ओपन होने के कारण यहाँ पर फ्रेश लॉन्ग पोजीशन नहीं बन चुके हैं। ये one of the important point है price action के हिसाब से, जिसको अभी तक आपने YouTube के ऊपर कहीं पे भी सुना नहीं रहेगा। मैं आपको एक गैप का एक पॉइंट आपको बताना चाहता हूँ जो आने वाले समय में आप लोगों को ट्रेडिंग में बहुत ही हेल्प करेगा। जब भी मार्केट में गैप अप होता है वो gap up as a support की तरह काम करता है और जब भी मार्केट में गैप डाउन होता है वो gap down as a resistance की तरह काम करता है। इसका एक रियल एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मार्केट गैप डाउन के साथ ओपन हो गया और यहाँ पर जो गैप डाउन बना हुआ था वो गैप डाउन एज ए यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह उसने काम किया। फिर उसके बाद मार्केट में यहाँ पे जो गैप बना हुआ था ये गैप ने ही मार्केट में सपोर्ट ले लिया था मल्टीपल टाइम। तो ये गैप को किस तरीके से ट्रेड करना है इसका ऑलरेडी वीडियो मैंने अपने YOUTUBE चैनल पर बना के रखा हुआ है, आप वहाँ पे जाके क्रॉस चेक करके देख सकते हो। तो कल के दिन मार्केट में हमें कहाँ पे ट्रेड करना पड़ेगा, तो मार्केट में हम लोगों को एक ट्रेंड लाइन मिल रहा है। ये ट्रेंड लाइन को सबसे पहले हम लोगों को ड्रॉ करना सीखना पड़ेगा। जब तक ये मार्केट इस ट्रेंड लाइन के ऊपर रहेगा हम लोगों को बाय ऑन द डिप्स का ट्रेडिंग स्ट्रेटजी यूज करना है। कल के दिन मार्केट अगर इस ट्रेंड लाइन को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है फ्लैट ओपनिंग के बाद तो मार्केट थोड़ा नीचे आ सकता है, लेकिन ये छत्तीस हज़ार एक बानवे का जो लेवल है वो level as a support act होने की हाई प्रोबेबिलिटी है। तो इस लेवल के करीब अगर मार्केट आ जाएगा तो यहाँ पर बायर्स फिर से एक्टिव होने होने के बाद बाउंस बैक मिल सकता है, जिसके लिए हमें तैयार रहना है। तो इमीडिएटली हम लोग यहाँ पर सेल नहीं करेंगे। इस लेवल के ऊपर आने के बाद मार्केट किस तरीके से रिस्पेक्ट करता है उसको चेक करके फिर हम लोग ट्रेडिंग का डिसीजन ले लेंगे। ऊपर की साइड में अगर हम लोग देखेंगे तो ऊपर की साइड में हम लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट रजिस्टेंस का लेवल बन के आ रहा है, जिसको मार्केट ने मल्टीपल बार रिस्पेक्ट किया हुआ था। अगर कल के दिन मार्केट थोड़ा सा गैप अप ओपन होता है तो गैप अप ओपनिंग के बाद क्या हो जाएगा, सिनेरियो सेंटीमेंट जो है वो एक सिनेरियो पॉजिटिव डेवलप हो जाएगा। प्लस आज के दिन अगर आप देखोगे तो यहाँ पर मार्केट ने कुछ खास मोमेंटम नहीं दिखाया हुआ है वन साइडेड, तो यहाँ पे बड़े ट्रेडर के कोई ज़्यादा पोजीशन नहीं रहेंगे। अगर यहाँ पे मार्केट कंसोलिडेट करके इस लेवल को मतलब छत्तीस हज़ार छः सौ एक के लेवल को अपसाइड की तरफ ब्रेक करेगा तो उस केस में हम लोग छत्तीस हज़ार छः सौ का जो कॉल है वो छत्तीस हज़ार छः सौ के कॉल को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। ऊपर की साइड में यहाँ पर जो गैप बन चुका है वो छत्तीस हज़ार आठ सौ पचास सत्तर से सत्तर तक हम लोगों को टारगेट यहाँ पर मिल सकता है। अभी इसके पीछे का लॉजिक थोड़ा जब आप समझ लोगे तब जाके आपका price action के ऊपर एक न्यूट्रल माइंडसेट डेवलप हो जाएगा और फिर आप आसानी से मार्केट में एनालिसिस कर पाओगे। जब भी मार्केट एक रेंज बाउंड सिनेरियो दिखाता है तो रेंज बाउंड सिनेरियो में जनरली जो पोजीशन बनते हैं वो वीक हैंड के या फिर रिटेल ट्रेडर के पोजीशन बनते हैं। हम लोग price action के हिसाब से कैसे पता चले कि पोजीशन जो बन चुके हैं वो बिग प्लेयर के हिसाब से बन चुके हैं या स्मॉल प्लेयर के ट्रेडिंग एक्टिविटी से बन चुके हैं। जब भी मार्केट में इस तरीके के वीक वाले ज़्यादा कैंडल दिखाई देते हैं तो जनरली वो जो पोजीशन बनते रहते हैं वहाँ पे वो वीक हैंड की वजह से बने हुए पोजीशन रहते हैं। और जब बॉडी बहुत ही सॉलिड रहती है तो ये सॉलिड बॉडी के पोजीशन जो बने रहते हैं वो कंपैरेटिवली बिग प्लेयर की तरफ से बने हुए पोजीशन रहते हैं। तो जब भी आप मार्केट में swing high swing low identify करना चाहते हो सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल ड्रॉ करने के लिए, तो वहां पे आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि यहाँ पर जो मार्केट रिवर्स हुआ है वो बिग प्लेयर के एक्टिविटी से रिवर्स हुआ है या वीक प्लेयर के एक्टिविटी से रिवर्स हुआ है। जो लॉजिक मैं आपको यहाँ पर बताने जा रहा हूँ इस लॉजिक को आप यहाँ पर समझ लीजिए और समझने के बाद क्रॉस चेक कीजिए कि ये सच में काम करता है कि नहीं करता है। जब आप खुद से इसको चेक करोगे तो आप आसानी से आने वाले समय में support resistance level trend line draw करना सीख जाओगे। अभी देख लेते हैं कि nifty में किस तरीके का मोमेंटम होने की प्रोबेबिलिटी है। मैंने आपको कल के वीडियो में बता दिया था कि जिस तरीके से nifty bank nifty range bound scenario में बना हुआ है उसी तरीके से nifty भी यहाँ पर रेंज बाउंड सिनेरियो में बना हुआ है। आने वाले समय में कल के दिन अगर मार्केट यहाँ पे एक दोजी कैंडल बना देता है और ये दोजी कैंडल बनने के बाद एक्सपायरी के दिन अगर हम लोगों को यहाँ पे ब्रेकआउट मिलता है तो यहाँ पे बहुत बढ़िया जैकपॉट ट्रेड हम लोगों को मिल जाएगा।
जितना ज़्यादा समय के लिए मार्केट रेंज बाउंड सिनेरियो में रहेगा उतना बढ़िया मोमेंटम ब्रेकआउट के बाद मार्केट में मिल सकता है। अभी इस price action के पीछे का लॉजिक क्या है इसको समझ लेते हैं। जब भी मार्केट ज़्यादा समय के लिए इस सिनेरियो में रेंज बाउंड सिनेरियो में बना रहता है तो ऊपर के साइड के कॉल को और नीचे के साइड को पुट को ऑप्शन राइटर सेल करेंगे। जब राइटर लोग यहाँ पर ज़्यादा पोजीशन बनाएंगे तो जितना ज़्यादा समय रहेगा उतना ज़्यादा क्वांटिटी वाइज राइटर लोगों का पोजीशन ज़्यादा बन जाएगा। और जब भी मार्केट ब्रेकआउट दे देगा तो यहाँ पर ये सब लोग रिस्क पे आ जाएंगे, वो लोग रिस्क पे आने के बाद ट्रैप हो जाएंगे और एक्सपायरी के दिन उनके पास कम समय बचा रहता है। तो जैसे ही मार्केट में यहाँ पर ब्रेकआउट मिलता है वो बड़े क्वांटिटी के साथ यहाँ पर एग्जिट मारना चालू कर देते हैं और उनके ट्रैपिंग के वजह से, उनके एग्जिट के पोजीशन के वजह से एक शार्प मोमेंटम हम लोगों को कम समय में यहाँ पर दिखाई देता है। बस इसी शार्प मोमेंटम का हम लोगों को वेट करना है। जैसे आज nifty में लास्ट मोमेंटम में हम लोगों को ट्रेड मिला हुआ था वो कंप्लीटली शॉर्ट कवरिंग का एक रैली था। अगर आप 15 मिनट चार्ट के ऊपर जाते हो तो 15 मिनट चार्ट में आपको दिखाई देगा कि एक जो बड़ा कैंडल मिला हुआ है ये कंप्लीटली शॉर्ट कवरिंग हुआ था। इसी मोमेंटम को हम लोगों ने यहाँ पर चेक किया, वो यहाँ पर उसको पकड़ा हुआ था। ये सिग्नल मैंने आपको दिया था, ये फ्री वाले चैनल का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, आप वहाँ पे जाके चेक करके देख सकते हो। अभी हम लोगों को देखना है कि कल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल कौन से रहेंगे और किस तरीके से हम लोगों को उस लेवल के ऊपर ट्रेड करना है। अगर आप देखोगे तो दिन भर मार्केट जो था वो मार्केट रेंज बाउंड मोमेंटम में बरकरार था। मैंने आपको कल के दिन बता दिया था कि यहाँ पर मार्केट जो है यहाँ पर वीक हैंड की वजह से ये पोजीशन यहाँ पर क्रिएट हो चुके हैं। अगर मार्केट गैप अप के साथ ओपन हो जाता है तो हम लोगों को एक प्रॉफिट बुकिंग दिखाई देगा और फिर इस प्रॉफिट बुकिंग के बाद हम लोगों को एक शॉर्ट कवरिंग का ये रैली दिखाई दिया। तो कल अगर आप लोगों को ट्रेड करना है तो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल आप लोगों के लिए रहेंगे। ऊपर की साइड में यहाँ पर जो जोन बन चुका है एक रेजिस्टेंस की जोन की तरह काम करेगा। अभी इसके पीछे का लॉजिक क्या है, यहाँ पर मार्केट ने बहुत टाइम के लिए सस्टेन किया हुआ था और सस्टेन करने के बाद एक डाउनफॉल आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल चुका है। तो ये जो है ये रेजिस्टेंस लेवल की तरह काम करेगा। अगर कल के दिन मार्केट फ्लैट ओपन होने के बाद इस रेजिस्टेंस लेवल में आता है और इस तरीके का कुछ price action का पैटर्न बनाता है, आइदर यहाँ पे डबल टॉप बनाए या फिर ट्रिपल टॉप बनाए या फिर हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनाए, तो यहाँ से मार्केट रिवर्स आने की प्रोबेबिलिटी है। इसका कंफर्मेशन हम लोग कैसे लेंगे? कंफर्मेशन लेने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी। तो ऊपर की साइड में मार्केट यहाँ पे कोई पैटर्न बनाने के बाद इस ट्रेंड लाइन को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है तो हम लोग उस केस में 17,200 का जो पुट है वो 17,200 के पुट को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। अभी ये कंफर्मेशन क्यों लेना है इसको थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। जब भी हम लोगों को ब्रेकआउट मिलता है, ब्रेकआउट के इमीडिएट बाद अगर हम लोग बाय करते हैं तो उस केस में ब्रेकआउट फेल होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा रहती है। अगर ब्रेकआउट कैंडल का जो हाई है ये हाई के ऊपर कुछ पॉइंट का बफर रख के हम लोग बाय करते हैं तो उस केस में हमारा सक्सेस रेट जो है वो सक्सेस रेट ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है। अभी ये लॉजिक का सीक्रेट मैंने आपको बता दिया। आपने अभी तक जो लोग प्रोफेशनल ट्रेडर बनना चाहते हैं इस पॉइंट को आपके ट्रेडिंग स्ट्रेटजी में इंप्लीमेंट करके एक बार क्रॉस चेक करके देखिए कि ब्रेकआउट के इमीडिएटली बाद ट्रेड लेने से अगर अच्छा है, हम लोग ब्रेकआउट के हाई के ब्रेकआउट कैंडल के हाई के ऊपर कुछ पॉइंट का बफर रख के ट्रेड लेते हैं तो उसमें हमारा सक्सेस रेट बढ़ जाएगा। ये पॉइंट इसमें सही है कि यहाँ पे थोड़ा रिस्क रिवॉर्ड रेशो हमारा कम हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर बाय करने के बजाय हम लोग यहाँ पर बाय कर देते हैं तो हमारा रिस्क जो है वो थोड़ा रिस्क बढ़ जाता है। लेकिन being as a novice trader अगर आपको एक प्रोफेशनल ट्रेडर बनना है तो आप एक ही स्टेप में प्रोफेशनल ट्रेडर नहीं बन सकते। पहले यहाँ पे नोवाइस ट्रेडर जो होता है उसका कंटिन्यूअस लॉस होता रहता है, फिर जब आप थोड़ा थोड़ा डेवलप हो जाते हो तो आप एक ब्रेक इवन के स्टेज पर आ जाते हो, और जब आप साइकोलॉजिकल स्किल डेवलप करते हो तो आप प्रोफेशनल ट्रेडर बन जाते हो। तो ये बीच का जो स्टेज है, ये बीच के स्टेज में आप लोगों को कुछ टेक्निकल पॉइंट के हिसाब से, price action के हिसाब से ऐसे सीक्रेट आपको इंप्लीमेंट करने पड़ते हैं, जिससे आप ये नोवाइस स्टेज से बाहर आके एक ब्रेक इवन के स्टेज में आ जाएंगे। और फिर ब्रेक इवन के स्टेज में जब आप साइकोलॉजिकल स्किल डेवलप करोगे तब जाके आप एक प्रोफेशनल ट्रेडर बन पाओगे। अभी कल के दिन मार्केट में अगर डायरेक्टली गैप अप ओपन होता है इस लेवल में, तो यहाँ से दोबारा मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है, क्योंकि यहाँ पर मार्केट ने ये जो स्ट्रॉन्ग मोमेंटम दिखाया हुआ है, ये स्ट्रॉन्ग मोमेंटम जो है वो शॉर्ट कवरिंग के रैली के वजह से आया था। यहाँ पे हम लोगों को फ्रेश बाइंग ज़्यादा नहीं दिखाई दी है। ये पॉइंट हम लोगों को थोड़ा समझना पड़ेगा कि फ्रेश बाइंग क्या होता है और शॉर्ट कवरिंग क्या होता है। जब भी मार्केट में फ्रेश बाय के पोजीशन इनिशिएट होते हैं और उसके बाद अगर मार्केट अपसाइड के मोमेंटम को कंटिन्यू रखता है तो वो अपसाइड का मोमेंटम लॉन्ग टाइम के लिए चलता है। अगर मार्केट में ऑलरेडी पहले ही सेल के पोजीशन फंसे हुए हैं तो ये ट्रैप हुए हुए सेल के पोजीशन के बाद जब मार्केट में एक अपसाइड का मोमेंटम आता है, ये अपसाइड के मोमेंटम में ये जो ट्रैप हुए हुए लोग हैं वो एग्जिट करना चाहते हैं, तो ये सेल के पोजीशन में एग्जिट करने के लिए ये बाय का ऑर्डर पंच करते हैं और उनकी वजह से जो अपसाइड का मोमेंटम आता है, जैसे कि आज के दिन आया था, वो ज़्यादा टाइम के लिए सस्टेन नहीं करता, वो शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए रहता है। तो इसको हम लोग शॉर्ट कवरिंग का रैली बोलते हैं। तो यहाँ पे ये जो बढ़िया मोमेंटम हम लोगों को दिखाई दिया वो शॉर्ट कवरिंग का था, इसका भी बेनिफिट हम लोगों ने ले लिया है। लेकिन कल के दिन के लिए हमें एक कोई फ्रेश price action का स्ट्रक्चर बनना चाहिए, तभी जाके हम उसके ऊपर रिलाई करके फ्रेश पोजीशन इनिशिएट कर सकते हो। अभी जब तक मार्केट इस रेंज बाउंड मोमेंटम में बना रहेगा, हम लोगों के लिए उम्मीद हो बड़े मोमेंटम की नहीं करनी चाहिए। हम लोगों को अपने हिसाब से नहीं सोचना है, मार्केट क्या बता रहा है उसको हम लोगों को फॉलो करना है। जब तक मार्केट इस रेंज बाउंड मोमेंटम को अपसाइड की तरफ या डाउन साइड की तरफ ब्रेक नहीं करता, तब तक हम लोग एक बड़े रैली को एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। तो इंट्राडे में 15 मिनट चार्ट के ऊपर जितना भी हम लोगों को रैली मिलेगा उतना मिनिमम प्रॉफिट के साथ बुक करके इसी रैली को कंटिन्यू रखना है। इसी तरीके के एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने Telegram Channel को फ्री के अपडेट्स के लिए सीक्रेट फ्री के अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए और अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए, तो जैसे ही मैं कोई नया वीडियो लगाऊंगा इमीडिएट आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो मिलता है नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.